यूक्रेन और रूस के बीच जमीन पर छिड़ी जंग अंतरिक्ष तक जा पहुंची। खबर है कि रूस ने पश्चिमी देशों के लगाए प्रतिबंधों का विरोध करते हुए आईएसएस यानी इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन को छोड़ने का फैसला कर लिया। और रूस की स्पेस एजेंसी के मुखिया की तरफ से यह ऐलान किया गया कि रूस जल्द ही इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन को छोड़ देगा, जो एक तरह से अमेरिका के लिए एक चेतावनी है, क्योंकि जमीन पर रूस के खिलाफ खड़ा अमेरिका अंतरिक्ष में उसके साथ है। 1998 में रूस और अमेरिका ने ही अंतर्राष्ट्रीय स्पेस स्टेशन शुरू किया था, लेकिन बताया गया कि यूक्रेन पर हमले के बाद लगाए गए प्रतिबंधों ने रूस की नाराजगी को इस हद तक बढ़ा दिया कि वो अब अंतरिक्ष में भी अमेरिका के साथ अपने संबंधों को खत्म करना चाहता है। लेकिन रूस ने अगर कोई ऐसा ऐलान किया है तो यह कोई छोटी मोटी बात नहीं है। उसका यह फैसला इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में मौजूद अंतरिक्ष यात्रियों के लिए आने वाले दिनों में बड़ी परेशानी खड़ी कर सकता, क्योंकि आईएसएस एक बहुत बड़ा स्पेसक्राफ्ट है जो पृथ्वी के चक्कर लगाता है। वो स्पेस में पहुंचे अंतरिक्ष यात्रियों का घर है जहां वो रहते हैं, और वो अंतरिक्ष यात्री धरती पर रहने वाले लोगों के लिए कई अहम रिसर्च भी करते हैं। आईएसएस को अमेरिका, रूस, जापान, यूरोप और कनाडा मिलकर चलाते हैं, जिसमें अमेरिका और रूस के बिना तो इस स्पेस स्टेशन की कल्पना ही मुश्किल है, क्योंकि रूस और अमेरिका ही इस प्रोजेक्ट में सबसे बड़े साझेदार हैं। इसमें अमेरिका की जिम्मेदारी वहां जाने वाले अंतरिक्ष यात्रियों को लाइफ सपोर्ट देना है, तो वहीं रूस का काम यह देखना है कि आईएसएस धरती के चक्कर लगाता रहे। और ऐसे में अगर रूस ने हाथ खींच लिए तो फिर स्पेस स्टेशन काम ही नहीं कर पाएगा।